Hey good morning students, hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे भाई। My self Prince Singh and सबसे पहले तो जितने भी स्टूडेंट्स मेरे इस channel THECODINGGUIDE and मेरी वीडियोस PYTHON सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, सबसे पहले तो भाई उन लोगों को दिल से थैंक यू। ठीक, आप लोगों का सपोर्ट ही मेरे लिए सब कुछ है। अब एक्चुअली स्टूडेंट्स दो दिन से मेरी वीडियो नहीं आ पा रही थी, तो जो भी स्टूडेंट्स मेरी PYTHON सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, दो दिन से एक्चुअली मेरी तबीयत ख़राब थी, इस वजह से मैं वीडियो डाल नहीं पाया। मगर आज से ये सीरीज़ वापस से रिकॉन्टिन्यू हो रही है। आज से आपको रोज़ सुबह ग्यारह बजे आपको लेक्चर आपका मिल जाएगा, तो आप वापस से अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू कर सकते हो, जो लोग भी इसको इससे PYTHON को पढ़ रहे थे। ठीक है, अब आते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। हमने लास्ट लेक्चर जो ख़त्म किया था वो लेक्चर इलेवन था, जिसमें हमने इफ़ एलिफ लैडर को ख़त्म किया था। और इफ़ एलिफ लैडर के बाद मैं लूप्स के स्टार्टिंग करता हूँ, मगर मेरे को एक चीज़ क्लिक करी कि भाई यार एक टॉपिक अभी हमारा रह गया है, that is Menu Driven Program या फिर सिंपल कैलकुलेटर जिसे कह सकते हैं। अब Menu Driven Program होता क्या है, जैसे हम किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं, वहाँ हमें मेन्यू मिलता है, हम मेन्यू में से जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं वो ऑप्शन की हमें डिश प्रिपेयर होके मिलती है। तो same case Menu Driven Program में भी होता है, आपको कोड में एक मेन्यू मिलेगा और उसमें से जिसको भी आप ऑप्ट करोगे, जिसको भी आप सेलेक्ट करोगे वो चलेगा। तो मैं सोच रहा हूँ कि इससे पहले कि लूप स्टार्ट करें, हम पहले ये मेन्यू वाला कंसेप्ट भी ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि ये पूरा कंसेप्ट इफ एलिफ लैडर के बेस पे चलता है। तो साथ साथ ये भी क्लियर हो जाएगा इफ एलिफ लैडर के साथ साथ आप लोगों को। और फिर उसके बाद, क्योंकि एक बार लूप के फ्लो शुरू होगा ना, लूप की कोडिंग, तो लूप का फ्लो अलग ही है, उसके कोड्स भी अलग ही चलेंगे, फिर, फिर ये मेन्यू आ नहीं पाएगा, या आएगा तो फिर वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत देर में जाके आएगा। ठीक, तो इसलिए बेटर ये है कि हम लूप्स पे जंप करने से पहले पहले ये मेन्यू वाला कंसेप्ट खत्म कर लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलते हैं भाई हम अपनी कोडिंग स्क्रीन की तरफ। तो भाई हम लोग आ गए अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। ठीक है, अब आज हमारा जो टॉपिक है, पहले मैं इस टॉपिक को लिख लेता हूँ। आज हमें Menu Driven Program बनाना सीखना है। Menu Driven Program मतलब आपको एक मेन्यू दिया जाए और उस मेन्यू के बेसिस पे आप ऑपरेट कराओ। ठीक है ना, जैसे कि Menu Driven Program में मैं आज आपको सिंपल कैलकुलेटर बनाना सिखाऊंगा कि कैसे आप एक कैलकुलेटर बना सकते हो इफ एलिफ लैडर का यूज करके। उस कैलकुलेटर में मैं कुछ खास नहीं, पूरा जैसे आपका साइंटिफिक कैलकुलेटर होता है उतना बड़ा तो नहीं खींचूंगा कोड को, मगर मैं आपको, आप अपने कोड को जैसे अपने खुद की प्रैक्टिस के लिए बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो। उसमें बस मॉड्यूल एलिफ एलिफ ऐड करते जाना। जैसे यहाँ पे मैं चार पांच केसेस रखूंगा, आप उन पांच केसेस में एक्स्ट्रा जिस केस को रखना चाहते हो उसको ऐड करते जाओ इस कोड में। ठीक है, तो मैं आपको पहले मेन्यू बना के दिखा देता हूँ, मतलब मेरा जो कोड चलेगा तो वो कैसा आपको आउटपुट देना चाहिए, कैसा रिजल्ट देना चाहिए, फिर मैं आपको उसका कोड बनाना सिखाता हूँ कि Menu Driven Program बनता कैसे है।
ठीक है, मैंने कमेंट कर लिया। देख लो भाई कि मेरा कोड जब रन है तो रन आ, मेरा कोड जब रन करे तो सबसे पहले क्या आए, सबसे पहले लिखा हुआ आना चाहिए स्क्रीन पे अरिथमेटिक मेन्यू, ये सबसे ऊपर लिखा हुआ आना चाहिए। ठीक है, अरिथमेटिक मेन्यू के बाद वन नंबर पे उन्होंने बता दिया एडिशन, अरिथमेटिक ऑपरेशन करा रहे हैं हम, कैलबस कैलकुलेटर में हमारा पांच ऑपरेशन करके देगा हमारा कैलकुलेटर। ठीक है, एडिशन करके देगा, दूसरा नंबर सब्ट्रैक्शन करके देगा, तीसरा नंबर मल्टीप्लिकेशन, चौथा नंबर डिवीजन और लास्ट केस पांचवा नंबर रिमाइंडर, मतलब फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करेगा और आपको रिमाइंडर बता देगा। ठीक है, ये आपका मेन्यू हुआ। मेन्यू के बाद अगर आप एक चीज नोटिस करो, ये जो पांचों ऑपरेशन है, ये पांचों की पांचों ऑपरेशन दो नंबर्स पे चलती है, चलती है ना। तो ये कोड हमें मेन्यू एंटर कराने के बाद हमसे पूछ ले कि एंटर द फर्स्ट नंबर। ठीक है, अब यहाँ पे बंदा कोई भी नंबर डाल सकता है, बंदे ने मान लो डाल दिया टेन, फिर वो मुझसे पूछे एंटर द सेकंड नंबर। ठीक है, यहाँ पे डाल दिया बंदे ने फाइव, फिर ये आपसे बोले एंटर योर चॉइस। अब एंटर योर चॉइस में आपके पास टोटल कितनी चॉइसेस है भाई, पांच, one two three four five. आप इसमें से जो भी चॉइस प्रेस करो, जैसे अगर मैं टू प्रेस कर दूं तो वो इन दोनों नंबर्स पे सब्ट्रैक्शन चलाए और हमें दे सब्ट्रैक्शन इज फाइव। मगर यहीं पे अगर मैं थ्री प्रेस कर दूं तो ये बोले the multiplication is multiplication is, अब टेन इंटू फाइव क्या होता है भाई, फिफ्टी। तो जो भी चॉइस हम डालें उस हिसाब से वो रिजल्ट हमें दे। यही होता है भाई Menu Driven Program, जिसमें आपको पहले एक मेन्यू गिवन होता है, उस मेन्यू के बाद आपको कुछ एंट्री कराई जाती है और फिर आपसे चॉइस मांगा जाता है। आप जो भी चॉइस डालते हो उन मेन्यू में जो भी चॉइसेस लिखी होती हैं उसके हिसाब से ही फिर उन नंबर्स पे ऑपरेट होता है। ठीक, अब इस चीज को अगर मुझे कोड में कन्वर्ट करना है कि मेरा कोड जब रन करे तो ऐसा ही आउटपुट दे, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं भाई, उसके लिए अब मैं आपको इसी चीज का कोड बनाना सिखा रहा हूँ। हर कोई बहुत ध्यान से समझेगा कि एक मेन्यू का कोड कैसे बन सकता है। बहुत सिंपल से स्टेप्स है, बस देखते चलो। इफ एलिफ लैडर पे ये कुछ नया नहीं है, पढ़ी हुई चीज है सारी। ठीक है, स्टार्ट करते हैं भाई। सबसे पहले तो हमें मेन्यू चाहिए, तो मेन्यू को तो मैं प्रिंट में डबल कोट्स में एज इट इज प्रिंट करा देता हूँ। ठीक है, मैं लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट में डबल कोट्स में लिख देता हूँ पहले अरिथमेटिक मेन्यू, क्योंकि तो भाई स्क्रीन पे बस लिखा हुआ होना चाहिए ना, तो मैंने लिख दिया अरिथमेटिक मेन्यू। ये मेरा पहला प्रिंट था। तो मैं एक काम करता हूँ, इसी को कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट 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 और पेस्ट, नहीं टोटल पांच ऑपरेशन है ना, हाँ एक और। अरिथमेटिक मेन्यू के बाद पहली चीज क्या चाहिए, वन पे एडिशन चाहिए। दूसरी चीज क्या चाहिए भाई, टू पे सब्ट्रैक्शन चाहिए, थ्री मल्टीप्लिकेशन, फोर डिवीजन चाहिए एंड फिफ्थ पे रिमाइंडर चाहिए। तो हमने क्या करा, हमारा जो मेन्यू था उसे प्रिंट में डबल कोट्स में डाल के प्रिंट करा लिया। तो प्रिंट में कोई भी चीज डबल कोट्स में आती है तो वो एज इट इज स्क्रीन पे लिखी हुई आ जाती है। उसके बाद कोड हमसे क्या मांग रहा है, एंटर नंबर, मतलब एक नंबर एंटर कराना है तो अब इनपुट लगेगा। इनपुट के लिए मैं एक एन वन नाम का वेरिएबल बनाता हूँ, is equals to int input enter first number. ठीक है, एक नंबर एंटर हो गया। एंटर सेकेंड नंबर एन टू। ठीक, दो नंबर एंटर हो गए। अब आपको इन दोनों नंबर पे चॉइस के बेसिस पे काम कराना है, तो मैं एक चॉइस नाम का वेरिएबल बना लेता हूँ, सी एच नाम का, int input enter your choice. ठीक है, आपने क्या करा, चॉइस एंटर कर दी। अब इफ अगर चॉइस में बंदे ने, सी एच में बंदे ने वन डाला, इसका मतलब वो ये चाहता है कि जो मेरे मेन्यू का पहला काम है दैट इज एडिशन, वो परफॉर्म हो। तो यहाँ पे अगर मैं प्रिंट में लिख दूँ the addition is comma A plus B, elif, भाई एक कंडीशन हो गई। ऐसा भी तो हो सकता है कि बंदा सी एच में टू डाल दे, मतलब चॉइस उसकी सेकंड हो। अगर सी एच में बंदे ने टू डाला तो यहाँ पे हम प्रिंट कर देते हैं the subtraction is comma A minus B. ठीक है भाई, ये भी हो गया। एलिफ सी एच की वैल्यू अगर थ्री है, print the multiplication is A into B. Elif C H equals to equals to four, print the division is A divided by B. और एलिफ लास्ट केस रह गया है रिमाइंडर, अगर सी एच की वैल्यू बंदे ने फाइव डाल दी तो मेन्यू में रिमाइंडर है, तो print The remainder is A B. ठीक है भाई, तो ये पांच केसेस हो गए। अब ऐसा भी तो हो सकता है यार कि बंदे ने ऐसा ही चॉइस डाल दिया हो जो हमारे मेन्यू में हो ही ना, जैसे वो नंबर में फाइव तक की जगह सेवन डाल देता है। अब आपके मेन्यू की लिस्ट में क्या कोई सेवन नंबर पे कोई चॉइस है? नहीं ना। तो आप एक काम करो, इस एलिफ का ना एक लास्ट एल्स लगा दो और एल्स में आप इतना लिख दो बस, you entered a wrong choice, you entered a wrong choice, आपने रॉन्ग चॉइस डाली है। ठीक है, अब मैं इस कोड को आपको रन करके दिखाता हूँ भाई कि कैसे एक Menu Driven Program चलता है। पहले हम इसे सेव कर लेते हैं और ऊपर एक बार चेक कर लेते हैं सब कुछ कमेंट बना हुआ है ना, वरना एरर आ जाएगा। हाँ, सारी चीज़ें कमेंट बनी हुई है। ये रहा हमारा कोड। तो भाई हमने कोड अपना रन कर लिया है और पहले मैं स्क्रीन को ना थोड़ा मैक्सिमाइज कर देता हूँ ताकि आपको आउटपुट क्लियर दिखे। हाँ, तो आपको दिखता है कि भाई ये रहा हमारा मेन्यू, मेन्यू विजिबल है। ये हमसे फर्स्ट नंबर मांगता है, मैं फर्स्ट नंबर में क्या डालूँ, फोर्टी फाइव डाल दूँ, मैं फोर्टी फाइव डालता हूँ। फिर ये बोलता है एंटर द सेकंड नंबर, मैं सेकंड नंबर में फाइव डाल देता हूँ। फिर ये मुझसे मांगता है एंटर योर चॉइस। अब चॉइस में आप जो भी डालोगे उस हिसाब से ये काम करेगा। अगर मैं वन डालूंगा तो ये सम करेगा, मगर टू डालूंगा तो सब्ट्रैक्शन करेगा। मैं एक काम करता हूँ, पहले चला के दिखाता हूँ। मैं पहले वन डाल रहा हूँ तो आना चाहिए द सम इज फिफ्टी, क्योंकि वन चॉइस में हमने एडिशन बोला हुआ है। द आता है the addition is fifty. Perfect. Code को रन कर, बंद करते हैं और इसे एक बार दोबारा रन करते हैं। भाई इसने फिर से हमें मेन्यू दिखाया और हमसे फर्स्ट नंबर मांगा। इस बार मैं फर्स्ट नंबर फिफ्टी डाल देता हूँ और सेकंड नंबर टेन डाल देता हूँ। अब मैं एक काम करता हूँ, थ्री मल्टीप्लिकेशन करता हूँ, चॉइस में थ्री डालता हूँ। आप देखते हो कि द मल्टीप्लिकेशन इज फाइव हंड्रेड और फिफ्टी और टेन का मल्टीप्लिकेशन फाइव हंड्रेड ही होता है। मैं फिर बंद करता हूँ और फिर से कोड को रन करता हूँ और इस बार ऐसा चॉइस डालूंगा जानबूझ के जो मेरे पास है ही नहीं। तो भाई हम फर्स्ट नंबर में पहले नंबर डाल लेते हैं फिफ्टी सिक्स, सेकेंड नंबर में सेवेंटी एट और ये बोलता है एंटर योर चॉइस, मैं डाल देता हूँ नाइन। अब आपको पता है कि आपके पास मेन्यू में नाइन चॉइस नहीं है। एंटर प्रेस करेंगे, you entered a wrong choice. उसने हमें ये भी बता दिया कि आपने गलत चॉइस एंटर करी है। होप सभी को Menu Driven Program क्लियर कि Menu Driven Program को कैसे परफॉर्म किया जाता है, कैसे चलाया जाता है। ठीक है, अब मैं आपको एक Menu Driven Program असाइनमेंट के तौर पे दे रहा हूँ। ये तो आपने मुझसे पढ़ ही लिया, अरिथमेटिक मेन्यू, ये सिंपल कैलकुलेटर था एक तरीके का। ठीक, मैं आपको जो Menu Driven Program असाइनमेंट में दे रहा हूँ वो Menu Driven Program area menu है। आपको एरिया का मेन्यू बनाना है। मैं इधर ना वो स्क्रीन लिख के दे देता हूँ जो आपकी रन करने पे आनी चाहिए, देख लो भाई। और इस प्रोग्राम को प्रैक्टिस करना है आपको। जिसको जो भी डाउट लगेगा वो कमेंट में मुझे मैसेज कर देना। ठीक।
अब क्या करना है, area menu one dot area of circle, ठीक। मतलब सबसे पहले मेन्यू में एक नंबर पे हो एरिया ऑफ सर्कल, दो नंबर पे हो एरिया ऑफ स्क्वायर, तीन नंबर पे हो एरिया ऑफ रेक्टेंगल, चार नंबर पे हो एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक। उसके बाद ये आपके मेन्यू के चार चीजें हो गई। उसके बाद सीधा ही आपसे पूछ ले एंटर योर चॉइस। इस मेन्यू में थोड़ा अलग है भाई, उसमें सीधा मेन्यू के बाद नंबर की एंट्री हुई थी, मगर इधर ऐसा नहीं बोल रहा मैं, इधर ऐसा बोल रहा हूँ एंटर योर चॉइस सीधा मेन्यू के बाद। उसकी एक वजह है यार, देखो यहाँ पे जो अलग-अलग मेन्यू के ऑप्शंस है ना, उसमें अलग-अलग एंट्री है, तो इसलिए मैं पहले एंट्री नहीं करा सकता। ऊपर जो केस था उसमें सारे ही मेन्यू के ऑपरेशंस पे दो नंबर्स पे चलते थे सारे, मगर यहाँ पे ऐसा नहीं। अगर आपको एरिया ऑफ सर्कल करना है तो आपको रेडियस की नीड है सिर्फ। रेक्टेंगल में जैसे लेंथ एंड ब्रेड्थ दो चीजें एंटर होती है, मगर सर्कल में तो एक ही चीज की नीड है ना, तो इसलिए हम यहाँ पे पहले एंट्री नहीं कराएंगे, हम यहाँ पे पहले चॉइस मांगेंगे, एंटर योर चॉइस। अब बंदा जो भी चॉइस डाले, जैसे यहाँ पे बंदे ने चॉइस थ्री डाला तो आ जाए एंटर द लेंथ। अब जो भी लेंथ डालता है बंदा, जी टी एच लेंथ डाली उसने मान लो चार, फिर आ जाए एंटर द ब्रेड्थ, ब्रेड्थ में डाला उसने पांच, तो आपको पता है फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ रेक्टेंगल का एल इंटू बी, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज आ जाए ट्वेंटी, डन। मगर यहीं पे सर अगर चॉइस में उसने वन बोल दिया होता तो यहाँ पे एंटर द लेंथ की जगह आता है एंटर द रेडियस, और फिर सीधा आ जाता है एरिया ऑफ सर्कल इज जो भी उसका फॉर्मूला है pi r square that is three point one four into r into r. तो ये क्वेश्चन आपके लिए असाइनमेंट है, आप लोग इसे ट्राई करोगे। किसी को कोई भी डाउट रहेगा तो वो मुझे <coughs> कमेंट बॉक्स में लिख देगा, ठीक। आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स। अगर आपको आज का लेक्चर यूजफुल लगा, मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दो, वीडियो को लाइक किया करो, ठीक है students. Thank you, have a nice day everyone.